हाई अब्रिवान वेल्कम डिश्रडियाइस अभी हम देखेंगे आफ्रीकन बावाफ ट्री के बारे में डिसर्शन करेंगे सबी रिशेंटली न्यूज में यह जो टॉफिक है इंपर्टन फॉदा यूपी इसी आई इस स्पीजिस एससे के लिए इंपर्टन है चले रिखते हैं रिसेंटली एक स्टॉडी हुआ है इस स्टॉडी के इस सबसे जो कि उसका स्टॉडी का जो रिपोर्ट आया है ठीक है एक जौर्नाल में पॉप्लिकेशन हुआ है सो इसमें लिखा है कि scientific report okay has been found that trees जो कि African Bobov has 168 chromosomes okay so previously जो study बाद उसमें था कितना estimated 96 and 166 chromosome but अब फिलाल जो है recent study हुआ है उसके हिसाब से कितना 168 है okay so यह हो गया क्या है नन्यूच उसके बाद इसी tree के बारे में थोड़ा सा photo दिखेंगे so this is the tree okay then हम रेखेंगे type of trees so Bobov's a the deciduous trees ranging in height is 5 to 20 meters इसका हाता है and deciduous tree है यह, so deciduous forest जो कि होता है, एक vegetation compost primarily of the broad-leaved trees that shed all their leaves during one season, इसका जो क्या रेता है, इसका जो leaves रेता है, वो shed के तरह जो क्या काम करता है इसके लिए, ठीक है, और इसका जो leaves रेता है, यह बड़ा रेता है and यह कहाँ पे मिलता है ना अफ्रिकां बाव ओफ ठीक है, जो कि वन अफ दा नाइन स्पीसीज अफ दा बाव ओफ एंड नेटीव अफ दा में अफ्रिकां में मिलता है and they are also found in African savannah and African savannah ecosystem is tropical grassland with warm temperature वहाँ पे and highest seasonal rainfall होता है in the summer में होता है so it is characterized by the grasses and small or the dispersed trees that do not form a close canopy okay so allowing sun light to the trees is the ground इसका जो tree का जो leaves होता है वो क्या है and branches होता है इसका बन नहीं होता है जिसे कि Henry canopy के जcji box नहीं होता है यह उपन ने रता so that क्या है सबन अब ने खर नुपन नेठा है जो area में जोपेड है इसका sunlight नीचे तक भी प्टता है So tree of life देखेंगी जो है इसका जो जो कि during the rainy season it absorbs क्या करता है जो कि बारिस होता है उसका भी क्या है ना जो water को ये store करके रहता है जो कि उसका जो मैंने दिखाए दा फोटो में भास्ट ट्रॉंक है ठीक है उस ट्रॉंक में क्या है ना water conserve करके रहता है फिर ही उसको क्या है जब क् produce nutrient dense fruit जो कि है is in the dry seasons dry season में जब पानी कम हो जाता है arid season में source time में क्या होता है उस water को हुआ उसका बचाओ के लिए यूज करता है So uses कहां पे is a tree है life more than a thousand years and provided क्या करता है ना food करता है लाइफ स्टोर करता है water medicinal compound से and raw materials से थेर्ट देखेंगे 2005 से रेखेंगे हमारा जो climate change हो ठीक है So environment pollutions, plastics, इसके बज़े से climate change हो ठीक है So climate change के बज़े से क्या है ना यह oldest African brow जो की brow of species five of the six largest trees have died ठीक है और suffered the collapse or death हो ठीक है So that's all thank you